हे गाईस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि Facebook के Messenger पे हमको कोई request आती है तो वो हम कैसे देख सकते हैं ठीक है तो अगर आपके पास कोई message request आया है तो उसको देखने के लिए आपको क्या करना है Facebook open करके उसके बाद Messenger अपना open कर लेना है ठीक है अब Messenger अगर आप open करना चाते हो तो आप directly भी अपने app list में से Messenger जो है वो access कर सकते हो ठीक है अब यहाँ पे मेरा Messenger open हो चुका है अब यहाँ पे हमको अगर कोई हमारा friend नहीं है और वो हमको message करता है तो हमको directly message यहाँ पे दिखाई नहीं देता है message request वाले section में जाता है तो पहले हमको message request वाला section नीचे ही देखने के लिए मिल जाता था लेकिन अब जो message request का center है वो change हो चुका है तो वो कहाँ पे है वो left side में सबसे उपर आपको chats के बगल में three lines देख रही है यहाँ पे आपको click करना है और यहीं पे आपको chats के नीचे marketplace है उसके नीचे message request है यहीं पे हमको video देखके मेरे पास message किया हुआ था और मैंने काफी दिनों तक इनकी request नहीं देखे क्योंकि इन्होंने मई में message किया है और अभी चल रहा है यह July ठीक है तो यहाँ से आप जो है वो देख सकते हो message request spam अगर कोई spam करता होगा तो वो भी यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल request check कर सकते हो और उस पर respond कर सकते हो ठीक है तो अगर आप आपको लगता है कि आपके पास कोई message कर सकता है तो आपको क्या करना message request पर यहाँ पर बन जाता है जब कोई नया message आएगा तो एक या फिर दो notification कुछ यहाँ पर दिखेगा तो उस पर आप क्लिक करो जैसे chat पर सब्सक्राइब करें और मिलता हम आपसे नेक्स वीडियो में तिल दन बाबाय और टेक केर